नमस्कार दोस्तो मैं हूँ अमित नागपाल पॉल्ट्री इंडिया टीवी चैनल में आपका हारदेख अभिनन्दन हम आपको देते रहते हैं पॉल्ट्री के रेगुलर रेट्स अनाज के रेट्स चिक्स के रेट्स और पॉल्ट्री से जुड़ी हुई तमाम जानकारियां दोस्तो मेरा आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें अगर आपको रोज के रेट्स मॉबाइल पर चाहिए तो आप इस बैल आइकन ये सब्सक्राइब बटन के साथ जो बैल आइकन आ रहा है इसको दबा दें तो डेली के रेट्स अनाज के रेट्स चिक्स के रेट्स भी आपको रेगुलर आपके मॉबाइल पर मिलते रहेंगे हम hatchery वालों से पूछ लेते हैं कि भाई आप क्या rate बेजना चाहते हैं वो हमें एक rate देते हैं या उनका एक group है उन्होंने एक rate निर्धारित किया है अब ऐसा कई बार देखा गया कि वो rate हमें तो 20 रुपे दे रहे हैं लेकिन वो 15 बेज देते हैं हमें 20 दे रहे हैं तो वो एक किसका भी बेज देते हैं लेकिन market बदलती रहती है उतल फुथल होती रहती है तो rate अगर थोड़ा कम जादा आपको मिल जाता है तो आप हमें इसका कोई दोश मत दीजिए लेकिन हाँ हम आपको market के वो rate दे रहे हैं जो एक branded company का rate चल रहा है rate breed के हिसाब से भी change हो जाता है अगर कोब 400 है या कोई और breed है तो rate change हो जाएगा quality के हिसाब से भी rate change हो जाता है तो आज का chicks का rate की बात करें बिहार में लगबग हमने कुछ हैचरी वालों से बात की वो 28 से 30 रुपे बोल रहे हैं जारखंड में बात की वहाँ भी यही 29, 29, 30 रुपे के लगबग बोल रहे हैं हर्याना की बात करें यहाँ पे 23, 24, 25 भी बोलने लगा है यह नहीं हमारी quality बहुत अच्छी है 24 के लगबग बिक रहा है राजेस्तान की बात करें वहाँ भी यही हर्याना की तरह ही 23, 24 के लगबग बिक रहा है हैदराबाद की बात करें वहाँ भी यही लगबग 31, 32 की डिमांड कर रहे हैं गुजरात में चले जाएं तो वहाँ भी 22, 23, 24 की कुछ हैचरी वाले डिमांड कर रहे हैं पूना में चले जाएं वहाँ भी 22, 23, 24 की डिमांड कर रहे हैं 36 गड चले जाएं वहाँ भी 29, 28, 30, 32 की थोड़ा उपर निचे की डिमांड कर रहे हैं इसके अलावा अगर हम जम्मू में चले जाएं वहाँ भी यही 26, 25 तक भी कुछ लोग डिमांड कर रहे हैं वो इनकी क्वालिटी पर डिपेंड करता है तो दोस्तों ये थे आज के चिक्स के रेट हमारी वीडियो को शेर करना और दूसरे लोगों को हमारी वीडियो के बारे में और हमारे यूट्यूब चैनल पोल्ट्री इंडिया टीवी के बारे में बताना मत भूलिएगा बहुत बहुत धन्यवाद